आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट आइसक्रीम। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ दो तरह के आइसक्रीम की रेसिपी, जिसमें एक आइसक्रीम इस तरह होगी जिसको आप तुरंत बनाएँगे और तुरंत ही खा पाएँगे, यानी कि instant ice cream, two minute ice cream. तो चलिए आपको आज मैं बहुत ही स्पेशल तरीके से दो आइसक्रीम बनाना बताऊँगी। बहुत ही डिलीशियस, एकदम क्रीमी, मुँह में घुल जाने वाली आपकी आइसक्रीम बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिए हैं फोर बनाना, बिल्कुल फ्रेश केला है ये। तो चार बनाना से हम दो तरह की आइसक्रीम बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले तो हमने बनानास को छील लिया है और इसके हम इस तरह से छोटे छोटे से पीस कट करेंगे। तो पीस आप थोड़े से पतले कट करिएगा, ज़्यादा बड़े बड़े मत करिएगा। तो चलिए इसी तरह से हम सारे बनानास को कट कर लेते हैं। तो लीजिए हमने बनाना को काट लिया है। अब हम लेंगे इस तरह से एक पॉलीथिन। तो आपके पास कोई सी भी पॉलीथिन हो, जिप लॉक वाली हो, आप वो भी ले सकते हैं, या इस तरह से है अगर आपके पास तो आप ये भी ले सकते हैं। तो इसमें हम आधे बनानास को डालेंगे और आधे को हम अलग निकाल लेंगे। तो यहाँ पर अब हम इन बनानास को करने वाले हैं डीप फ्रीज। तो इसको हम इस तरह से अच्छे से फैला देते हैं और मोड़ करके पॉलीथिन को इनको अच्छे से कवर कर देंगे ताकि जो एयर है बाहर की वो अंदर ना जाए। और इस तरह से हम बनाना को लगभग दो घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे ताकि ये अच्छे से जम जाएँ। तो हम दो तरह की आइसक्रीम बनाने वाले हैं। तो ये तैयारी हुई हमारी पहले तरह की और अब हम बनाने वाले हैं दूसरी तरह की आइसक्रीम। तो इसके लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं 250 ml दूध। तो दूध यहाँ पर हमने लिया है एकदम गाढ़ा, जितनी मलाई थी साथ में हमने मलाई भी ले ली है और दूध को हम अच्छे से पकने देते हैं, यानी कि उबलने देते हैं। दूध में उबाल आ गई है और जैसे ही दूध में उबाल आ जाए इसमें बहुत बढ़िया फ्लेवर देने के लिए हम यहाँ पर डालेंगे आधा cup milk powder. Milk powder से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो अगर आपके पास मिल्क पाउडर है तो ज़रूर डालें और अगर मिल्क पाउडर नहीं है तो यहाँ पर आप थोड़ा सा दो चम्मच के करीब कस्टर्ड पाउडर डाल सकते हैं। तो इससे थिकनेस भी आएगी और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आ जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा सा करते हुए हमें मिल्क पाउडर डालना है और इसको हम अच्छे से मिक्स करते जाएँगे ताकि गुठलियाँ ना पड़ें। तो मिल्क पाउडर तो हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसमें हम डालेंगे चीनी। तो जो बनाना थे काफ़ी मीठे होते हैं तो इसलिए हम थोड़ी सी यहाँ पर चीनी डालेंगे, लगभग आधा कप। और मिल्क पाउडर भी काफ़ी मीठा था इसलिए हिसाब से ही चीनी आपको डालनी है। और चीनी को भी हम अच्छे से डिज़ोल्व होने देते हैं और चीनी डिज़ोल्व हो चुकी है। अब इसको हम दो मिनट तक दूध को अच्छे से पकने देंगे ताकि दूध में थोड़ी सी थिकनेस आ जाए। तो लीजिए जो दूध है काफ़ी अच्छे से पक चुका है और अब हम गैस को कर देते हैं बंद और दूध को हम होने देंगे ठंडा। अब यहाँ पर हमने लिया है मिक्सी का जार और जो हमने फ्रेश केला कट करके रखे हुए थे इनको हम जार में डालेंगे।
और आइसक्रीम में बहुत बढ़िया टेस्ट देने के लिए हम यहाँ पर डाल रहे हैं थोड़ी सी चॉकलेट। तो यहाँ पर मैं डेयरी मिल्क चॉकलेट यूज़ कर रही हूँ। आप डार्क चॉकलेट या जो भी आपके पास हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। इससे हमारी आइसक्रीम में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। आप एक बार ज़रूर इस तरह से आइसक्रीम बना करके देखिएगा। और लीजिए, हमने इसको खूब अच्छे से पीस लिया है। और पीसने के बाद आप इसका टेक्सचर कुछ देख सकते हैं, इस तरह से हो गया है। और अब हमने जो दूध अच्छे से गर्म करके रखा हुआ था, उस दूध को हम इसमें डालेंगे। दूध ठंडा हो जाए तभी आपको डालना है। तो पूरा दूध हम इसमें डाल देते हैं।
अब इसमें हम डालेंगे वनीला फ्लेवर। बिल्कुल ऑप्शनल है है तो डालिए, वरना इसको स्किप कर दीजिए। इससे हमारे आइसक्रीम में और भी बढ़िया फ्लेवर आएगा। आप यहाँ पर चाहे तो इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो चलिए इसको हम अच्छे से फिर से एक बार मिक्सी में चला लेते हैं, यानी कि चर्न कर लेते हैं। तो लीजिए हमने इसको मिक्सी में चला लिया है और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसमें झाग जैसा बन गया है और इसका जो टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया इसका आ गया है। और अब यहाँ पर हम ले रहे हैं इस तरह से एक एयर टाइट बॉक्स। आपके पास इस तरह से बॉक्स नहीं है तो बच्चों का कोई लंच बॉक्स रखा हो आप वो ले सकते हैं, या आइसक्रीम बनाने वाले आपके पास मोल्ड हो तो आप उनका यूज़ भी कर सकते हैं। तो अब दूध को हम डालेंगे एयर टाइट बॉक्स में और अब हम इसको फ्रिज में जमाने के लिए रखेंगे। तो अभी हम इसको फ्रिज में लगभग तीन चार घंटे के लिए जमाने के लिए रखेंगे, जब तक कि ये हाफ परसेंट तक अच्छे से सेट नहीं हो जाती। पूरी तरह से ना जमे तो हाफ परसेंट तक बिल्कुल अच्छे से जम जानी चाहिए। तो चलिए इसको हम फ्रीज़र में रख देते हैं और इसका ढक्कन आपको अच्छे से बंद कर देना है, वरना आइसक्रीम में ऊपर आइस जम जाती है। तो लीजिए मैंने इसको लगभग तीन घंटे के लिए रख दिया था और आइसक्रीम जो है कुछ हद तक जम चुकी है, पूरी तरह से नहीं सेट हुई है बट पचास परसेंट तक ये जम चुकी है। तो अब इस आइसक्रीम को हम फिर से डालेंगे मिक्सी के जार में और इसको हम एक बार और चर्न करेंगे। इससे जो हमारी आइसक्रीम है बहुत ही सॉफ्ट क्रीमी बनेगी, बिल्कुल बाजार जैसी, मुँह में घुल जाने जैसी। तो चलिए इसको हम जार में डाल देते हैं और इसको हम एक बार फिर से चर्न कर लेंगे। तो ये लीजिए, चर्न करने के बाद इसका जो टेक्सचर है बहुत ही क्रीमी हो गया है। अब मैंने यहाँ पर ली है ओरियो बिस्किट। कुछ बिस्किट को बिल्कुल पाउडर बना लिया है और कुछ के हमने छोटे-छोटे से टुकड़े कर लिए हैं। तो इस तरह से सबसे पहले तो हम नीचे इस तरह से बिस्कुट डाल देंगे, थोड़े थोड़े से मोटे मोटे से टुकड़े और थोड़ा सा पाउडर। इससे हमारी जो आइसक्रीम है बहुत ही बढ़िया चॉकलेटी फ्लेवर की भी साथ में बनेगी, क्योंकि हमने इसमें कुछ चॉकलेट भी ऐड की है तो इसका फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आता है। तो हमने पूरा दूध इसमें फिर से उसी बॉक्स में डाल दिया है और ऊपर से हम फिर से इसमें बिस्किट का पाउडर और इसके जो पीसेस हैं छोटे-छोटे से ऊपर से इसको डेकोरेट कर देते हैं। और अब हम इसको फिर से जमने के लिए रखेंगे। तो अब की बार आपको एक काम करना है, एक फॉइल पेपर लेना है, आपके पास कोई पॉलीथिन हो, कुछ भी हो, इस तरह से आप इसको अच्छे से कवर करिए, क्योंकि जब दोबारा में फाइनली हमारी आइसक्रीम बनने वाली है तो बिल्कुल भी आइस नहीं जमनी चाहिए और बाहर की एयर भी अंदर नहीं जानी चाहिए। तो इस तरह से अब हम इसका जो ढक्कन है अच्छे से बंद कर देते हैं। तो ये चीज़ आपको बहुत ध्यान रखनी है। कुछ लोग कहते हैं उनकी आइसक्रीम सॉफ्ट नहीं बनी है, आइस जम जाती है, तो वो इसी वजह से है, आप लोग अच्छे से उसको सेट नहीं करते हैं। तो चलिए अब हम इसको फिर से फ्रीज़र में रख देते हैं जमने के लिए, लगभग पाँच छः घंटे के लिए, डिपेंड करता है आपकी फ्रिज की कूलिंग पर।
तो फाइनली जो आप देख सकते हैं, जो हमारी आइसक्रीम है, बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अब आप आइसक्रीम को मन मुताबिक शेप में कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम स्कूपर से आइसक्रीम की बॉल्स बनाने वाले हैं। तो आपके पास अगर स्कूपर नहीं है तो आप इस तरह से एक जो चम्मच आती है बड़ी वाली स्पून, उससे भी आप इस तरह से बॉल्स बना सकते हैं। तो देखिए कितनी क्रीमी आइसक्रीम बनी है, आप इसका टेक्सचर देखिए। तो ये लीजिए कितनी बढ़िया इसकी बॉल्स निकल करके आई है। तो इसी तरह से मैं एक दो बॉल्स और बना रही हूँ। तो आप देखिए कितनी सॉफ्ट आइसक्रीम बनी है, बहुत ही टेस्टी लगती है इस तरह से। तो आपने बनाना की आइसक्रीम तो बनाई होगी, लेकिन इस तरह से नहीं बनाई होगी, इस तरह से ज़रूर बना करके देखिएगा, आपको बहुत बहुत अच्छी लगेगी। तो आप मेरे काटने से ही समझ पा रहे होंगे कि ये आइसक्रीम कितनी क्रीमी और सुपर सॉफ्ट बनी है। तो चलिए ये तो थी हमारे पहले तरीके की आइसक्रीम। अब हम बनाना सीखेंगे टू मिनट आइसक्रीम, यानी कि इंस्टेंट आइसक्रीम। तो इंस्टेंट आइसक्रीम बनाने के लिए हमने ये जो बनाना फ्रीज़र में फ्रीज़ करने के लिए रखे थे, ये बहुत अच्छे से जम चुके हैं और इनमें ऊपर बढ़िया से आइस भी जम गई है। देखिए कितने अच्छे से ये सेट हो गए हैं, इनकी आवाज़ से ही आप समझ पा रहे होंगे। तो इन बनानास को आप आराम से 10 दिन के लिए इसी तरह से फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं फ्रीज़र में, और जब मन हो ये आइसक्रीम बना सकते हैं। तो चलिए क्विक आइसक्रीम बनाना सीखते हैं। तो इसके लिए हम अपने जो फ्रीज़ बनाना है इनको हम डालेंगे मिक्सी के जार में, और इसमें भी हम डालेंगे थोड़ा सा वनीला फ्लेवर है तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिएगा। आप चाहे तो यहाँ पर भी इलायची का पाउडर डाल सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे आधा कप दूध। दूध हमें ज़्यादा नहीं डालना है और दूध आपको चिल्ड लेना है, बिल्कुल ठंडा दूध लेना है। और इसमें जाएगी दो आइस। आइस बिल्कुल हार्ड जमी होनी चाहिए। अगर आइस अच्छी जमी होगी तो हमारी आइसक्रीम भी बहुत बढ़िया बनेगी, और अगर आइस कम जमी होगी तो ये पानी छोड़ देगी, तो आइसक्रीम हमारी नहीं अच्छे से बन पाएगी। तो हमने इसको आइस डाल करके अच्छे से पीस लिया है और ये हमारी इंस्टेंट आइसक्रीम बन करके बिल्कुल तैयार है। वो होती है ना बिल्कुल मार्केट में आपने कभी कभी खाया हो, बिल्कुल सॉफ्ट आइसक्रीम होती है, ये वही वाली आइसक्रीम बनी है। जैसे आप सॉफ्टी वगैरह खाते हैं उसके ऊपर एकदम सॉफ्ट आइसक्रीम डाली जाती है, तो इस तरह से आप ये आइसक्रीम इंस्टेंट बना करके तैयार कर सकते हैं। और अगर आपको इतनी ज़्यादा सॉफ्ट आइसक्रीम खाना पसंद नहीं है तो आप इसको आधा से एक घंटे के लिए फ्रीज़र में भी सेट होने के लिए रख सकते हैं। बट ये काफ़ी डिलीशियस लगती है, इतनी ही सॉफ्ट अच्छी लगती है, तो आप इसको इस तरह से इंस्टेंट बना सकते हैं। तो फटाफट से फ्रीज़ बनाना को निकालिए और इस तरह से आइसक्रीम बना करके तैयार कर लीजिए। तो लीजिए तैयार है हमारी दो मिनट वाली आइसक्रीम, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ऊपर से हम डेकोरेट कर देते हैं इसको टूटी फ्रूटी से, और लीजिए बिल्कुल तैयार है, इसका एंजॉय करिए, बहुत बहुत टेस्टी लगती है। तो इस तरह से आप भी बना करके ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत बहुत अच्छी लगेगी।
तो गाइज़ हमने दो तरह की आइसक्रीम बनाना तो सीख लिया है। तो चलिए फटाफट से मैं आपको एक बहुत ही इजी केक की रेसिपी भी सिखा देती हूँ। सिर्फ एक मिनट में आप इसको सीख जाएंगे।